दुबाई की रंगीन साम, अमीरों सी रईसी, रोल्स रायल जैसे कारों की सवारी, हवाई जहाज का सांदार सफ़र, आखों में बिला चस्मा, बालों में गुलाबी रंग और गजब का स्टाइल। यदि मैं कहूं कि ये सक्स नागपूर में सडक के किनारे चपरी लगाकर चाय बेचते हैं, तो आप मेरी बातों पर बिलकुल यकीन नहीं करेंगे, पर ये सच है। और ये कोई साधारन चाय वाला नहीं है, बलकि साउट सुपरिष्टार रजनी कांट के स्टाइल में चाय बनाते और सर्ब करते मसुहूर डॉली चाय वाला हैं, और इस समय डॉली चाय वाला ने सोशल मीडिया में संसनी फैला रखी हैं। भारत ही नहीं, बलकि ये अभी दुबई में भी कई ब्रांट को परमोट करते हुए नजग आ रहे हैं। कौन कहिता है एक चाय बेचने वाला रोज रॉयल नहीं खड़ी सकता हैं। वक्त बदलने में वक्त नहीं लगता है रोज तो, तुम मैनत तो करो। चर्चा यह भी है कि डॉली चाय वाले को माइक्रोसॉप्ट कमपनी अपने बिंदोश ड्वेल्प का ब्रेंड अम्बेसडर बनाने जा रही है। इसके अलावे लेमारगीनी जैसे लगजरी कार को भी ड्राइब करते हुए डॉली चाय वाले को देखा गया है। इसके बाद से डॉली चाय वाले की कितनी कमाई हर महने होती है इसको जानने के लिए लोगों में उपसुता बढ़ गई है। सुत्रों की माने तो सोशल मीडिया से जैसे यूटूब और इस्टाग्राम से हर महने लाखों रुपय की कमाई डॉली चाय वाले को हो जाती है। इसके अलावे कई ब्रांड पर्मोशन और कई अन्य प्रोग्राम करके भी लगवक पांच लाख रुपय की कमाई हर महने डॉली चाय वाला कर लेते हैं। जब आपसे लपने करने वालों की तादाद बढ़ जाये तो समझ लेना किया आप कामयब हो रहे हो। सोशल मीडिया स्टार और स्टाइलिस्ट चाय वाले डॉली सडक के किनारे टपरी लगा कर चाय बेचते हैं। पर उनकी ख्याती किसी सेलिब्रेटी से कम नहीं है। हैरानी की बात यह है कि डॉली एक कारिकरम में अपने हाथों से चाय बना कर दुनिया के दिगज, बिजनेसमेन और माइक्रोसप्ट कमपनी के सह संस्थापक बिल गेट्स को चाय बिला आए और डॉली बिल गेट्स को पहचान भी नहीं पाए। बहुत जरूरी है पैसा कमाना क्यूंकि आज कल दिल नहीं अवकाद देखता है जमाना। ध्रूरी है जब प्रूरी है प्रूरी है प्रूरी नहीं कर दो… जब झाए।